सो उसको आत्मा अगर हम मेंशन करें तो वो उसका मतलब ही काफी और बेटर हो जाता है। सोल के बारे में तो हम सबने सुना हुआ है और अगर हम सोल की बात करें तो सोल अलग-अलग रिलीजियस टेक्स्ट में, स्क्रिप्चर्स में, सब जगह पे सोल का मेंशन है। आ, पर जो हम पढ़ाई करते हैं या जितने भी हम हीलिंग मोडालिटीज करते हैं, ज़्यादातर हमारा फोकस हमारे फिजिकल बॉडी के ऊपर रहता है। माइंड एंड फिजिकल बॉडी, ये दो एस्पेक्ट हम बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ते हैं। और साइंस भी फिजिकल बॉडी के बारे में बहुत कुछ, उसने भी हमको बहुत ज्ञान दिया है, बहुत कुछ चीज़ें हासिल, नॉलेज हासिल की है इन टर्म्स ऑफ हमारी फिजिकल बॉडी क्या है और उसमें क्या क्या है, क्या पुरजो पूरी मशीनरी किस किस ऑर्गन्स की बनी हुई है, कहाँ कहाँ पे क्या ऑर्गन्स क्या फंक्शन करता है, हम क्यों बीमार होते हैं, हम बीमार होते हैं तो क्या मैल फंक्शंस होते हैं ऑर्गन्स के। इसके बावजूद ऑफ कोर्स डेथ तो होती है, तो बर्थ और डेथ का जो ये कार्यक्रम है वो जारी जारी रहता है। और सारी रिसर्च और इतना कुछ नॉलेज इकट्ठा करने के बावजूद भी हम अभी तक वो जगह पे नहीं पहुंच पाए हैं जहां हम इस रहस्य को समझ पाए कि आखिर सोल क्यों जन्म लेती है, जन्म के बाद क्या होता है, कहाँ जाती है, क्या करती है और फिर से जन्म में कैसे आती है। ऑफ कोर्स there are हमारे रिलीजियस स्क्रिप्ट्स में, गीता में, और हमारे पास बहुत सारे स्पिरिचुअल गुरुज हैं, वर्ल्ड वाइड भी बहुत सारे स्पिरिचुअल गुरुज हैं और बहुत सारे रिलीजन्स में uh, काफ़ी कुछ है जो हम सुनते हैं in terms of the theories, और uh, पर फिर भी हमें कहीं ना कहीं लगता है कि क्या ये सच है, और अगर ये सच है तो आ, क्या ऐसा ही होता है। तो एक डर सा, एक खौफ सा हमारे मन में हमेशा रहता है जब हम सोल की बात करते हैं, in spite of the fact कि वही एक चीज है जो हमेशा जीवित रहती है और उसी का कभी अंत नहीं होने वाला, पर उसके बावजूद हमारा ध्यान उन चीजों पे होता है जो कि खत्म हो जाएंगे।
चाहे वो मटेरियल वर्ल्ड हो, हमारी बॉडी हो, हमारा माइंड हो, हमारे थॉट्स हों, वर्ड्स हों, जो भी हैं वो सब इस लाइफ के हैं। ऑफ कोर्स हम बहुत कुछ पहली लाइफ का भी कैरी करते हैं, सो वी आर अवेयर के माइंड में, बॉडी के अंदर बहुत सी चीज़ें हैं जो हम पहली लाइफ से लेकर आ रहे हैं और आगे लेकर भी जाएंगे। तो वो सब का तो हीलिंग हम कहीं ना कहीं करते हैं, बट जिसको हम भूल जाते हैं वो है हमारी सोल। तो क्या हमको ऐसा लगता है कि सोल पे कुछ फर्क नहीं पड़ता, हम जो भी करते हैं या जो भी करने आए हैं उससे सोल का कोई कनेक्शन नहीं है? सो ऐसे बहुत सारे विचार मन में आते हैं, स्पेशली जब हम अपनों को इस दुनिया से जाते हुए देखते हैं, क्योंकि हम तो कहीं ना कहीं भूल जाते हैं कि हमारी डेथ तो कभी होने वाली है। एवरीडे हम यही सोच के सोते हैं कि हम कल भी उठेंगे, कल भी काम पे जाएंगे, कल भी चीजें करेंगे, कल भी कमाएंगे, कल भी हंसेंगे। और हमको सोसाइटी या हमारे खुद के चाहने वाले भी कभी भी ये चाहते नहीं कि हम कभी सोचे भी डेथ के बारे में, क्योंकि डेथ के बारे में क्यों सोचना, we should think about life, correct? क्योंकि हर मोमेंट जो हम इस दुनिया में जी रहे हैं, अगर हम डर के जिएंगे कि हमारी कल डेथ हो जाएगी तो हम कैसे जी पाएंगे? लेकिन क्वेश्चन है कि क्या हमको डेथ के डर से डरने की जरूरत है? और अगर हम जैसे किसी के आने की खुशी मनाते हैं तो फिर हम जाने की खुशी भी क्यों नहीं मनाते? क्यों नहीं हम जैसे हमारे घर में कोई शिशु आने वाला होता है या बच्चा पैदा होने वाला होता है तो हम कितनी प्रिपरेशंस करते हैं, कितना कुछ सोचते हैं। और आजकल तो स्पेशली बहुत कुछ हम सोचते हैं कि भाई हम घर में ऐसे करेंगे, हम वैसे करेंगे, ये कलर की चीजें करेंगे, इस तरह के कपड़े खरीदेंगे, इस तरह के टॉयज खरीदेंगे, इस तरह के जगह पे हम रहेंगे, पार्टी इस तरह से देंगे, बाद में ये ये सेलिब्रेशंस होंगी, कौन से हॉस्पिटल, कौन सी जगह, सब कुछ हम बराबर से प्लान करते हैं। तो क्या हम ये प्लान करते हैं कि जब हम मरेंगे तो कैसे मरेंगे, किस तरह से मरेंगे, कहाँ पे जाएंगे, कब जाएंगे? ये तो हम कभी सोचते नहीं है ना।
और हम सोचना भी नहीं चाहेंगे, क्योंकि सोचेंगे तो डर लगेगा। कौन इस दुनिया को छोड़ के जाना चाहता है? कोई ऐसा है जो बोलेगा कि मैं इस दुनिया को छोड़ के जाना चाहता हूँ या मैं इस दुनिया में नहीं रहना चाहता हूँ? तो वो वही होगा जिसको दुख दर्द है। जब हम कभी-कभी पेन में होते हैं, दुख में होते हैं, तो हमारे मन में ये विचार जरूर आ जाता है कि अच्छा मैं तो घर छोड़ के चली जाऊंगी, घर छोड़ के भी इस दुनिया को भी छोड़ के चले जाऊंगी। ऐसे कुछ लोग हो सकते हैं उस समय। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं बाद में हमको विचार आता है कि क्यों छोड़ूं, ये दुनिया कितनी हसीन है, कितनी अच्छी है, सब कुछ यहाँ पे कितना रंगीन है, सब प्रकार की खुशियां, सब कुछ है यहाँ पे, तो फिर हम दुनिया को क्यों छोड़ के जाएं? तो इसका मतलब हमारे मन में क्या ये विचार है कि जो दूसरी दुनिया है जहां लोग जाते हैं वो इतनी अच्छी नहीं होती? और अगर हमें पता चल जाए कि वो दुनिया इस दुनिया से भी बहुत अच्छी है, तो क्या हम डरेंगे यहां से वहां जाने के लिए कि हम खुश होंगे? सो, ऐसे अनगिनत सवाल हमारे मन में होते हैं। So now let's start with that. So जब हम ये सारे सवाल हैं कि हमारी फिजिकल बॉडी है तो हमारी सोल, स्पिरिट, स्पिरिचुअल सोल क्या है? क्योंकि कई बार हम स्पिरिट के बारे में सुनते हैं, कभी सोल के बारे में सुनते हैं, कभी हायर सेल्फ के बारे में सुनते हैं। अभी तो हम हीलिंग मोडालिटी में हैं तो ये सब शब्द हमारे सामने बहुत बार आते हैं और इन सब शब्दों के बारे में हम कहीं ना कहीं पढ़ते हैं या सुनते जरूर हैं, और या हम दूसरों को ज्ञान भी बांटते हैं इसके बारे में, राइट? सो कहाँ रहते हैं वो? हमारी कभी आपने फिजिकल बॉडी में आपको मालूम है आपका हार्ट किधर है, आपका चेस्ट किधर है, किडनी किधर है, लंग्स किधर है, लिवर किधर है, ये सब के बारे में आपको मालूम है। पर क्या आपको मालूम है आपकी सोल किधर है? और हो सकता है कुछ लोगों ने हमको बताया भी हो कि हाँ सोल जो है वो हार्ट के पीछे रहती है, पर क्या एक्चुअली वो हार्ट के पीछे रहती है? क्या कभी आपने उसको कांटेक्ट करने की कोशिश की? जैसे हम मेडिटेशंस करते हैं, कितनी बार हम मेडिटेशंस करते हैं कि चलो हार्ट को रिलैक्स कराओ, अपने लिवर को रिलैक्स कराओ, ऑर्गन मेडिटेशंस होती हैं हमारी कई तरह की। सो क्या हम उस समय ये सोचते हैं कि let us also contact a soul, connect to the soul, देखें सोल क्या कर रही है, सो रही है, उठी है, बैठी है, किस विचार में है, कैसी लग रही है उसको हमारी लाइफ, कैसी लग रही है उसको ये दुनिया।
हम ऐसा कभी सोचते नहीं हैं। सो, हम कैसे उससे कांटेक्ट करें, क्वेश्चन ये है। हमको हार्ट की फिगर तो दी हुई है लोगों ने, किडनी कैसी लगती है हमने देखा हुआ है, लिवर कैसे दिखाई देता है हमको पता है, और सबके क्या फंक्शन है, सब कहाँ कहाँ लोकेटेड है, कहाँ कहाँ पे उनका क्या कलर है, वो सब हमें मालूम है। पर क्वेश्चन है कि सोल जो सबसे इम्पोर्टेंट है, जो हमारी खुद की है, और जो कभी ये बॉडी तो हमारी चली जाएगी, ऑर्गन्स भी चेंज हो जाएँगे, नेक्स्ट लाइफ में हमारी बॉडी कोई और होगी, ऑर्गन्स को होंगे पर शायद इस तरह से नहीं होंगे, पर फिर भी वो सोल तो वही रहेगी। इतनी अनगिनत लाइफ्स हमने जी हैं और जो आगे भी जिएँगे अगर हम मोक्ष नहीं प्राप्त करते हैं, तो फिर इन दैट केस सोल के बारे में जानना क्या इम्पोर्टेंट नहीं है? सो।